हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? Welcome back to Job University. मैं हूं Prakash. Bureau of Indian Standards BIS की तरफ से एक बहुत ही ज़बरदस्त Notification रिलीज की गई है। बहुत ही ज़बरदस्त वैकेंसी निकली है। BIS की हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है और ये मिनिस्ट्री ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स के अंडर आती है। परमानेंट गवर्नमेंट जॉब निकली है। तो चलिए डिटेल में बात करते हैं Notification के बारे में, किन किन पोस्ट में वैकेंसी निकली हुई है, सिलेक्शन के बाद सैलरी क्या रहेगी, अप्लाई करने की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, एज लिमिट क्या है, एजुकेशन क्या रिक्वायर्ड है, सिलेक्शन का क्या प्रोसेस रहेगा, अप्लाई करने का क्या प्रोसेस है। इसी के साथ हम बात करेंगे यहाँ आपको कितना फ़ी पे करना होगा अप्लाई करने के लिए। देखिए, बहुत सारी अलग अलग पोस्ट निकली हुई है, तो हो सकता है आपको कंफ्यूजन होगा कि ग्रेजुएट्स किन किन पोस्ट में अप्लाई करने के लिए एलिजिबल है। तो स्पेसिफिकली मैं इस वीडियो में बात करूंगा कि कौन कौन सा पोस्ट है जिसमें ग्रेजुएट्स अप्लाई कर सकते हैं। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना, आपकी जो भी क्वेरी रहेगी, जो भी आपके सवाल रहेंगे, सबका आंसर आपको इसी वीडियो में मिल जाएगा। उसके बाद भी अगर आपके कोई सवाल रहते हैं तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो। देखिए, यहाँ 276 वैकेंसी निकली हुई है। Group A, group B and group C तीनों ही पोस्ट में वैकेंसी निकली हुई है, तीनों ही ग्रुप्स में वैकेंसी निकली हुई है। कुछ टेक्निकल पोस्ट में भी वैकेंसी निकली हुई है। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन 19 April से स्टार्ट हो जाएगी एंड अप्लाई करने की लास्ट डेट 9 मई है। ऑनलाइन एग्जाम की बात करें तो जून 2022 में आपका ऑनलाइन एग्जाम होगा और एडमिट कार्ड एग्जाम के डेट से 10 डेज पहले रिलीज कर दी जाएगी। ग्रुप ए पोस्ट की बात करें तो डायरेक्टर लीगल की पोस्ट है, इसमें टोटल एक वैकेंसी निकली हुई है। लेवल 12 का पे स्केल आपको मिलेगा, यानी कि आपकी बेसिक पे 78,800 रहेगी और एज लिमिट 56 ईयर्स है, मैक्सिमम एज लिमिट 56 ईयर्स है। अगली पोस्ट है असिस्टेंट डायरेक्टर के लिए, Hindi administration and finance and marketing and consumer affairs के लिए। हर पोस्ट के लिए एक एक वैकेंसी निकली हुई है, यानी कि असिस्टेंट डायरेक्टर के पोस्ट में टोटल 3 वैकेंसी निकली हुई है। लेवल 10 का पे स्केल आपको मिलेगा, बेसिक पे 56,100 है। अप्लाई करने की मैक्सिमम एज 35 ईयर्स है। ग्रुप बी पोस्ट की बात करें तो पर्सनल असिस्टेंट के पोस्ट में टोटल 28 वैकेंसी निकली हुई है। असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर के टोटल 47 वैकेंसी निकली हुई है एंड असिस्टेंट कंप्यूटर डिजाइन के लिए टोटल 2 वैकेंसी निकली हुई है। लेवल 6 का पे स्केल आपको यहाँ मिलेगा, बेसिक पे 35,400 रहेगी और यहाँ अप्लाई करने की मैक्सिमम एज 30 ईयर्स है। अगर बात करें ग्रुप सी पोस्ट की तो स्टेनो के पोस्ट में टोटल 22 वैकेंसी निकली हुई है। सीनियर सेक्रेटेरिएट असिस्टेंट के पोस्ट में टोटल 100 वैकेंसी निकली हुई है और ये दोनों ही पोस्ट में आपको लेवल 4 का पे स्केल मिलेगा, बेसिक पे 25,500 रहेगी और यहाँ अप्लाई करने की मैक्सिमम एज 27 ईयर्स है। इसके अलावा हॉर्टिकल्चर सुपरवाइजर की एक वैकेंसी निकली हुई है और इसमें लेवल 2 का पे स्केल आपको मिलेगा, यानी कि आपकी बेसिक पे 19,900 रहेगी एंड यहाँ भी अप्लाई करने की मैक्सिमम एज 27 ईयर्स है। इसके अलावा अगर टेक्निकल पोस्ट की बात करें तो ग्रुप बी पोस्ट में टेक्निकल पोस्ट की अगर बात करें, टेक्निकल असिस्टेंट की वैकेंसी निकली हुई है जिसमें आपको लेवल 6 का पे स्केल मिलेगा, बेसिक पे 35,400 रहेगी, मैक्सिमम एज लिमिट 30 ईयर्स है और यहाँ पे टोटल 47 वैकेंसीज निकली हुई है। और अगर बात करें टेक्निकल ग्रुप सी की तो सीनियर टेक्नीशियन की पोस्ट है, लेवल 4 का पे स्केल आपको मिलेगा, बेसिक पे 25,500 रहेगी, अप्लाई करने की मैक्सिमम एज 27 ईयर्स है एंड यहाँ पे 25 वैकेंसी निकली हुई है।
और अगर आप कैटेगरी में आते हो तो आपको एज में रिलैक्सेशन भी मिलेगा। चलिए बात करते हैं अप्लाई करने के लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या रिक्वायर्ड है। तो ग्रुप ए पोस्ट में एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड है, तो इसकी बात हम यहाँ नहीं करेंगे। यहाँ हम केवल उन पोस्ट के बारे में बात करेंगे जहाँ ग्रेजुएशन रिक्वायर्ड है। देखिए यहाँ पे जिन भी पोस्ट में ग्रेजुएशन रिक्वायर्ड है वहाँ कोई भी मिनिमम क्राइटेरिया इन्होंने नहीं रखा है कि आपके इतने मार्क्स होने चाहिए। तो आप सबने अगर आप ग्रेजुएशन किया हुआ है तो आप इन पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो। पर्सनल असिस्टेंट की पोस्ट में ग्रेजुएशन रिक्वायर्ड है, कोई मार्क्स की क्राइटेरिया नहीं रखी हुई है। यहाँ पे आपको एक कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट देना होगा एंड शॉर्ट हैंड टेस्ट भी देना होगा। शॉर्ट हैंड टेस्ट इंग्लिश या हिंदी में होगा, तो अगर आपको शॉर्ट हैंड आती है तो ही आप पर्सनल असिस्टेंट के पोस्ट में अप्लाई कर सकते हो। और एक चीज़ आपको मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पे कोई भी कंप्यूटर सर्टिफिकेट रिक्वायर्ड नहीं है, बस आपकी ग्रेजुएशन होनी चाहिए, कंप्यूटर सर्टिफिकेट कोई रिक्वायर्ड नहीं है। असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर के पोस्ट की बात करें तो यहाँ भी ग्रेजुएशन रिक्वायर्ड है एंड यहाँ आपको कंप्यूटर स्किल टेस्ट देना होगा। Then assistant computer aided design की जो पोस्ट है इसमें ग्रेजुएशन रिक्वायर्ड है साइंस में, या फिर अगर आपने डिप्लोमा किया हुआ है इंजीनियरिंग में और आप इसी के साथ आपको आपके पास फाइव इयर्स का एक्सपीरियंस होना चाहिए ऑटो कैड में, तो ही आप यहाँ अप्लाई कर सकते हो। अगली पोस्ट है स्टेनोग्राफर की, तो यहाँ भी ग्रेजुएशन रिक्वायर्ड है, इसी के साथ आपको कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट देना होगा एंड शॉर्ट हैंड टेस्ट देना होगा, यानी कि स्किल टेस्ट देना होगा। इंग्लिश या हिंदी में आपकी शॉर्ट हैंड होगी, तो अगर आपको शॉर्ट हैंड आता है तो ही आप स्टेनोग्राफर के पोस्ट में अप्लाई कर सकते हो। इसके अलावा जो नेक्स्ट पोस्ट है वो है सीनियर सेक्रेटेरिएट असिस्टेंट की, यहाँ ग्रेजुएशन रिक्वायर्ड है और एग्जाम के बाद, ऑनलाइन एग्जाम के बाद फिर आपको कंप्यूटर स्किल टेस्ट के लिए कॉल किया जाएगा, जिसमें M S Word, Excel and PowerPoint की टेस्ट ली जाएगी। अगली पोस्ट है हॉर्टिकल्चर सुपरवाइजर की, इसमें मैट्रिक पास रिक्वायर्ड है, यानी कि अगर आपने टेंथ पास किया हुआ है तो आप यहाँ अप्लाई कर सकते हो। टेक्निकल पोस्ट की बात करें तो टेक्निकल लैब असिस्टेंट के लिए थ्री इयर्स की डिप्लोमा रिक्वायर्ड है। अगर आपने थ्री इयर्स का डिप्लोमा किया हुआ है मैकेनिकल, केमिकल या माइक्रोबायोलॉजी में और आपके 60 परसेंट मिनिमम मार्क्स है तो आप यहाँ अप्लाई कर सकते हो। और अगर आप S C S T category से आते हो तो आपके मिनिमम 50 परसेंट मार्क्स होने चाहिए। सीनियर टेक्नीशियन के पोस्ट की बात करें तो अगर आपने मैट्रिक किया हुआ है, इसी के साथ आपने आईटीआई किया है तो आप यहाँ अप्लाई कर सकते हो। देखिए यहाँ पे जितने भी पोस्ट है group B and group C के, सब में आपको एक ऑनलाइन एग्जाम देना होगा एंड उसके बाद आपको स्किल टेस्ट देना होगा। एग्जाम पैटर्न की बात करें तो assistant section officer, personal assistant, then steno, senior secretariat assistant and horticulture supervisor के पोस्ट के लिए quant, reasoning, English and general awareness से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। रीजनिंग के टोटल 50 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, 50 मार्क्स का टेस्ट होगा। इसके लिए आपको 35 मिनट्स का टाइम मिलेगा, यानी कि यहाँ सेक्शनल टाइमिंग भी रहेगी। फिर जीएन जनरल अवेयरनेस सेक्शन से टोटल 25 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, 25 मार्क्स का टेस्ट होगा, 20 मिनट्स की टाइमिंग आपको मिलेगी। क्वांट से टोटल 25 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, मैक्सिमम मार्क्स 25 रहेगा, इसके लिए आपको 25 मिनट्स का टाइम मिलेगा। इसके अलावा इंग्लिश की बात करें तो इससे 50 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, मैक्सिमम मार्क्स 50 रहेगा एंड इसके लिए आपको 40 मिनट्स का टाइम मिलेगा। तो टोटल यहाँ आपसे 150 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, मैक्सिमम मार्क्स 150 रहेगा और इसके लिए आपको 120 मिनट्स यानी कि 2 आवर्स का टोटल टाइम मिलेगा।
इसी के साथ यहाँ सेक्शनल कट ऑफ रहेगी एंड ओवरऑल कट ऑफ रहेगी, यानी कि आपको दोनों कट ऑफ क्लियर करना होगा तो ही आपका सिलेक्शन होगा। उसके बाद आपको स्किल टेस्ट के लिए कॉल किया जाएगा। और एप्लीकेशन प्रोसेस की बात करें तो यहाँ अप्लाई करने का सारा प्रोसेस ऑनलाइन है। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन 19 April से स्टार्ट होने वाली है, तो आप डायरेक्टली www.bis.gov.in website पे जाके रजिस्टर कर सकते हो, अप्लाई कर सकते हो। अप्लाई करने की डायरेक्ट लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाली हुई है। इसके अलावा मैंने Notification की भी डायरेक्ट लिंक डाली हुई है, तो आप वहां जाकर Notification चेक कर सकते हो। एप्लीकेशन फीस की बात करें तो असिस्टेंट डायरेक्टर के पोस्ट के लिए एट हंड्रेड रुपीज़ आपको पे करना होगा जनरल, ओबीसी एंड ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट्स को, और बाकी सारे पोस्ट में के लिए फाइव हंड्रेड रुपीज़ पे करना होगा। इसके अलावा अगर आप एस सी, एस टी या फिर पीडब्ल्यूडी या वुमेन कैंडिडेट हो या फिर एक सर्विसमैन हो या फिर BIS के एम्प्लॉय हो तो आपको यहाँ कोई भी एप्लीकेशन फ़ी पे नहीं करना है। दोस्तों ये थी BIS यानी कि Bureau of Indian Standards की Notification की सारी डिटेल्स। इससे जुड़ा अगर आपका कोई सवाल रहता तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो। वीडियो को लाइक जरूर करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को Subscribe जरूर कर लेना। देखिए बहुत सारे कैंडिडेट्स ये सोचते हैं कि नंबर ऑफ वैकेंसीज कम निकली हुई है तो अप्लाई ही नहीं करते हैं। जैसे अभी आप देखोगे कि group B, group C post में जो वैकेंसी निकली हुई है, अलग अलग पोस्ट में किसी में हंड्रेड वैकेंसी निकली हुई है, किसी में फोर्टी फाइव वैकेंसी निकली हुई है, बहुत सारे कैंडिडेट्स इसमें अप्लाई करेंगे। लेकिन आप अगर ये सोच के अप्लाई नहीं करोगे कि बहुत सारे कैंडिडेट्स अप्लाई कर रहे हैं और नंबर ऑफ वैकेंसीज तो कम है तो मेरा सिलेक्शन होगा ही नहीं, तो फिर बहुत मुश्किल हो जाएगी आपको। क्योंकि अगर आप देखोगे जितनी भी अच्छी जॉब्स रहती हैं, अच्छी जो ऑर्गेनाइजेशंस है, उसमें कम वैकेंसी निकलती है, बहुत कम वैकेंसी निकलती है। और इसी में आपको क्रैक करना होगा, एग्जाम को क्रैक करना होगा और सिलेक्शन लेना होगा, आपको पूरा मेहनत करना होगा, तब जाके आपका सिलेक्शन होगा। अगर आप ये वेट करते रहोगे कि फाइव थाउजेंड वैकेंसी निकलेगी, टेन थाउजेंड वैकेंसी निकलेगी, तभी मैं फॉर्म भरूंगा, तब जाके मेरा सिलेक्शन होगा, तो आप गलत कर रहे हो। ऐसा बिल्कुल ही मत करो। जितनी जल्दी से जल्दी आप सिलेक्शन लोगे फायदा आपको ही होगा। आप कम से कम ये जो एग्जामिनेशन वाला चक्कर है इससे आप बाहर हो जाओगे। तो इसलिए बेटर यही है कि जो भी वैकेंसी निकलती है, जितनी वैकेंसी निकलती है उसमें उनके लिए आप अप्लाई जरूर करो, उन पोस्ट के लिए अप्लाई जरूर करो और टारगेट रखो कि उसमें आपको सिलेक्शन लेना है। बहुत सारे लोगों को मैं देखता हूं कि वो सजेस्ट करते हैं कि अगर नंबर ऑफ वैकेंसीज कम है तो फॉर्म ही मत भरो या उसकी तैयारी मत करो। लेकिन यार ऐसा मत करो, क्योंकि आपने भी देखा हो कि बहुत सारे कैंडिडेट्स ऐसे भी होते हैं जिनको जिनकी आईबीपीएस क्लर्क वगैरह में सिलेक्शन हो जाती है, एसबीआई क्लर्क में भी सिलेक्शन हो जाती है। लेकिन जो बैंक का कल्चर रहता है वो कंप्लीटली अलग होता है बाकी जो गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस रहते हैं उससे। तो अगर आप ये सोच रहे हो कि गवर्नमेंट जॉब आपकी हो जाएगी तो आपका वर्क प्रेशर कम रहेगा, आपको वैसे ही जॉब में जाना है, तो ये सब जो वैकेंसी निकलती है ESIC की जैसे वैकेंसी आई थी, ESIC, UDC, MTS, वो सब जो वैकेंसी रहती है तो उसमें वर्क प्रेशर काफ़ी कम रहता है as compare to banking exams. तो इसलिए बेटर है कि जो भी वैकेंसी निकलती है आप एटलीस्ट उसमें अप्लाई करो और लक आपका अगर साथ दे दिया, एक बार आपका लक साथ दे दिया तो आपका सिलेक्शन कहीं ना कहीं जरूर हो जाएगा। ऐसा जरूरी नहीं है कि आप वेट करते रहोगे कि जब आईबीपीएस की वैकेंसी निकलेगी दस हज़ार या बीस हज़ार तभी आपका सिलेक्शन होगा, ऐसा कुछ नहीं है। आपकी किस्मत कभी भी साथ दे सकती है, आपका सिलेक्शन कभी भी हो सकता है। इसलिए कम से कम जो अपॉर्चुनिटी आपको मिल रही है उसे ग्रैब करने की कोशिश करो। जो भी Notification आती है, जो भी वैकेंसी निकलती है, कम से कम उसके लिए अप्लाई जरूर करो और उसके लिए तैयारी करो। दिल लगा के तैयारी करते हो अगर आप, तो आपका सिलेक्शन जरूर हो जाएगा। So all the best.